My dear friends welcome to Shine the World with RG इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व सोशोलॉजी समाज शास्त्र का चैप्टर थ्री सामाजिक संस्थाएँ, निरंतरता एवं परिवर्तन। तो इससे पहले के दो चैप्टर हम लोग कवर कर चुके हैं, अगर जो आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आप उन्हें जाके देख सकते हैं। तो ये वाला जो चैप्टर है, सामाजिक संस्थाएँ, निरंतरता एवं परिवर्तन, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो इस मतलब कि इस चैप्टर में जो मेन वो है, मेन चीज़ है, वो है जाति व्यवस्था, मतलब कि इसमें जाति व्यवस्था के बारे में ही बताया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसकी जो फर्स्ट हेडिंग आ जाती है इस चैप्टर की, वो आ जाएगी जाति एवं जाति व्यवस्था क्या होती है। तो चलिए देख लेते हैं। भारत में जाति एक प्राचीन संस्था है जो कि हजारों वर्षों से भारतीय इतिहास एवं संस्कृति का हिस्सा है। मतलब कि जो जाति व्यवस्था है वो भारत में कई पहले वर्षों से चलते आ रहा है, मतलब कि कई हज़ारों वर्षों से ये जो जाति वगैरह है ये सब चलती आ रही है और ये भारत की संस्कृति के रूप में यहाँ पे भारत में विद्यमान है। हिंदू समाज संस्था, संस्थात्मक विशेषता पर इसका प्रचलन भारतीय उपमहाद्वीपों के अन्य धार्मिक समुदाय में भी फैला हुआ है, विशेष मुसलमानों, ईसाइयों और सिखों में। बल्कि बताया जा रहा है कि हिंदू समाज में यह सभी प्रकार की महाद्वीपों उपमहाद्वीपों में फैला हुआ है ये जो जाति व्यवस्था है, जैसे कि मुसलमान, ईसाई, सिख सभी में। अंग्रेजी के शब्द काष्ठा की उत्पत्ति पुर्तगाली के शब्द काष्ठ से हुई है। पुर्तगाली काष्ठा का अर्थ होता है विशुद्ध नस्लें, मतलब कि जाति को English में कास्ट कहते हैं और कास्ट शब्द की उत्पत्ति पुर्तगाली शब्द काष्ठा से हुई है। काष्ठा का अर्थ क्या होता है, मतलब काष्ठा का मतलब होता है विशुद्ध नस्लें। तो ये बताया गया है। तो आपको ये लिखना होगा, अगर जो आपको कास्ट की डिफिनेशन लिखने को आ रही है जाति की, तो आप इसको ये सब लिख सकते हैं। जाति एक व्यापक शब्द है जो किसी भी चीज़ के प्रकार या वंश किस्म की संबोधित करने के लिए उपयोग किया जाता है। उसके बाद आगे आ जाता है हमारा उपनिवेशवाद और जाति। तो 1947 में प्राप्त भारतीय स्वतंत्रता को औपनिवेशिक काल और स्वतंत्रता के पश्चात अथवा औपनिवेशिक शासन के बाद के काल के बीच स्वाभाविक विभाजन विभाजन रेखा मान सकते हैं। एक सामाजिक संस्था के रूप में जाति के वर्तमान स्वरूप को औपनिवेशिक काल और साथ ही स्वतंत्र भारत में तीव्र गति से हुए परिवर्तन द्वारा मजबूती के आकार प्रदान किया गया है। मतलब कि बताया जा रहा है कि ये जो जाति व्यवस्था है वो उपनिवेश का उपनिवेशवाद में भी विद्यमान थी और जब भारत स्वतंत्र हुआ है हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद में भी ये जाति व्यवस्था निरंतर चली आ रही है। उसके बाद आ जाता है जनजातीय समुदाय। तो जनजातियाँ ऐसे समुदाय थे जो किसी लिखित धर्म के ग्रंथ के अनुसार किसी धर्म का पालन नहीं करते थे। उनका कोई सामान्य प्रकार का राज्य या राजनीतिक संगठन नहीं था। उनके समुदाय कठोर रूप से वर्गों में विभक्त नहीं हुए थे। मतलब कि जनजातियाँ वे थी जो किसी भी लिखित या फिर कोई किसी भी धर्म ग्रंथ के अनुसार अपना धर्म का पालन नहीं करते थे। मतलब कि उनका कोई भी धर्म नहीं होता था। वो जो लोग भी अपने हिसाब से जनजातियाँ जो उनके अंदर विद्यमान होता था, उसी का वो लोग पालन वगैरह करते थे। जैसे हमारे उधर गीता कुरान वगैरह होती तो उनके वहाँ ऐसा कुछ नहीं होता था। उनके पास जो उनके पूर्वजों द्वारा मिला होता था, उसी का ये लोग पालन करते थे। उनमें जाति जैसी कोई व्यवस्था नहीं थी, ना ही वह हिंदू थे और ना ही किसान। मतलब कि इसमें बताया जा रहा है उनमें कोई भी जाति जैसी व्यवस्था नहीं थी, मतलब कि उनका कोई भी जाति वर्ग विभाजन नहीं था। जनजाति शब्द का प्रयोग औपनिवेशिक युग में शुरू किया गया था। समुदाय के एक अत्यंत विषम समुच्चय के लिए एक अकेले शब्द का प्रयोग प्रमुख रूप से प्रशासनिक सुविधा की दृष्टि से किया गया है। मतलब कि जनजाति शब्द का प्रयोग औपनिवेशिक काल में ही शुरू हो गया था। तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग जनजाति एक संकल्पना की, ये हेडिंग है हमारी। तो चलिए देखते हैं। सामाजिक विचारक जो विस्तार के पक्षधर थे, उनका कहना था कि जनजातियाँ जाति आधारित कृषक समाज के से मौलिक रूप से भिन्न नहीं हैं, किंतु उनमें स्तरीकरण बहुत कम हुआ है तथा संसाधनों के स्वामित्व के विषय में वे समुदाय बहुत अधिक कम थे। किंतु इस विचारधारा के विरोधी पक्ष का कहना है कि जनजातियाँ जातियों से पूर्णतः भिन्न होती हैं, क्योंकि उनमें धार्मिक या कर्मकांडीय दृष्टि से शुद्ध या अशुद्ध का भाव नहीं होता है, जो कि जाति व्यवस्था के केंद्र बिंदु हैं। बल्कि बताया जा रहा है कि बहुत सारे सामाजिक विचारक जो हैं वो कहते हैं कि जो जनजातियाँ होती हैं वो जाति के बल्कि थोड़ा सा समरूप होती हैं, लेकिन जो अनेक जो उनके विरोधी हैं, बल्कि जो उनसे अपना विचार भिन्न रखते हैं, वो कहते हैं कि जो जनजातियाँ होती हैं वो जातियों से पूर्णतः भिन्न होती हैं, क्योंकि जो उनमें धर्म का या फिर वो किसी भी धर्म आदि ग्रंथ का पालन नहीं करते हैं और उनमें कोई भी मतलब कि शुद्ध या अशुद्धता का भाव नहीं होता है, वो किसी भी जाति पाति को नहीं मानते हैं। जबकि जो जाति व्यवस्था होती है उसमें जाति व्यवस्था मुख्य केंद्र मानी जाती है, मतलब कि वहाँ पे जाति पाति बहुत देखा जाता है। तो ऐसा इसमें बताया जा रहा है। और इसके बाद आ जाता है परिवार और नातेदारी। प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी परिवार में उत्पन्न हुआ है और ज़्यादातर लोग परिवार के अनेक वर्ष बिताए हैं। प्रायः कोई भी व्यक्ति अपने परिवार से गहरा लगाव अनुभव करता है, जबकि दूसरों के बारे में ऐसा महसूस नहीं करते हैं। परिवार की संरचना का अध्ययन इसके एक सामाजिक संस्था के रूप में है और समाज की अन्य सामाजिक संस्थाएँ संस्थाओं के साथ उसके संबंध के बारे में दोनों ही एक रूप में किया जा सकता है। तो मतलब कि परिवार और नातेदारी ऐसी हेडिंग है, आपको पता है कि प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी परिवार में उत्पन्न हुआ है, वो किसी न किसी समाज में रहता ही है और उसका अपने परिवार के प्रति लगाव भी होता है। तो यही सब बताया जा रहा है। मतलब कि ये जो चैप्टर है आपका सामाजिक संस्थाएँ, तो इसमें सिर्फ यही चीज़ बताया गया है कि आप समाज में कैसे रहते हो, आप समाज में कौन कौन सी जाति व्यवस्थाएँ प्रचलित हैं, क्या होता है समाज में, सिर्फ यही है इस चैप्टर में। तो ये बहुत ईजी चैप्टर है और बहुत ज़्यादा पूछा भी जाता है। आगे आ जाता है खासी जनजाति एवं मातृवंशी संगठन। तो चलिए देख लेते हैं। ये खासी जनजाति बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये बहुत बार आपका पूछा जा चुका है, तो इसे ध्यान से देखिएगा। मेघालय उत्तराधिकार अधिनियम को उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रपति स्वीकृति प्राप्त हुई। यह अधिनियम विशेष रूप से खासी और जनजाति पर लागू होता है। उस खासी या जनजाति व्यक्ति पर मान्य है जो कि बुद्धि सफल है और अल्पायु नहीं है। वसीयत बनाने की प्रथा खासियों ने में नहीं है। खासी प्रथा मातृवंशज के आधार पर संपत्ति को अमुक स्त्री को दिए जाने की बात करती है।
बताया जा रहा है कि जो खासी जनजाति है वो उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रपति द्वारा स्वीकार कर लिया गया था, बल्कि मेघालय के ऐसा हुआ था। और जो खासी जनजाति है वह एकमात्र वंशज है, बल्कि उसमें किसी की भी, बल्कि कोई भी जो संपदा वगैरह होती है तो उसकी विरासत वगैरह, वसीयत वगैरह नहीं बनाई जाती है और ये जो है उसकी माता के आधार पर या किसी भी स्त्री को दे दिया जाता है। तो इस चैप्टर में बस इतना ही है। तो I hope आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। इसके क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी जल्दी आ जाएगी। तो अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। Thank you.